कि PM Kisan fifteen instalment Bharat सरकार द्वारा सभी किसानों को eKYC कराना अनिवार्य किया गया है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और eKYC कराने की अंतिम तारीख 15 अक्टूबर 2023 था। आपको बता दें, PM Kisan 15 Installment प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के सभी लाभार्थी किसानों के जरूरी ये करना अनिवार्य है। आपको बता दूँ कि प्रधानमंत्री सम्मान निधि की पंद्रहवीं में किस्त कब डाली गई थी, तो आप सबको मालूम होगा कि PM Kisan 15 Installment किसानों की प्रतीक्षा यहाँ पे PM किसान सम्मान निधि योजना की पंद्रहवीं किस्त 15 नवंबर 2023 को खाते में डाल दिया गया था। आपको बता दूँ, किसानों को हर साल 6000 रुपये मिलते हैं और अब तक चौ चौदहवीं किस्तें भेजी जा चुकी है। आपको बता दूँ आपको बता दूँ कि पीएम किसान में eKYC कैसे कर सकते हो, तो आप सब जानते ही होंगे कि eKYC ऑफलाइन कैसे कर सकते हो या ऑनलाइन। तो के वाई सी फॉर्म डाउनलोड कर ले, उसके बाद वहाँ से आपको भरना होगा, फिल करना होगा। उसके बाद अपने आधार नंबर और पैन नंबर अपना फिल कर देना है। उसके बाद के आर ए कार्यालय पर जाए और आवेदन वहाँ पे जाके जमा कर दें। आवेदन के साथ पहचान पत्र और पता प्रमाण जमा करना होगा। ठीक है, आपको बता दूँ, आपको कुछ मामलों में अपने बायोमेट्रिक्स भी जमा करने पड़ सकते हैं। उसके बाद आपको एक आवेदन नंबर मिलेगा जिसका उपयोग करके आप के वाई सी के स्टेटस जान सकते हो। आपको बता दूँ आपको बता दूँ कि पीएम किसान सोलहवीं किस्त कब तक आएगी 2024 में, तो जनवरी फरवरी 2024 में पीएम किसान की सोल सोलहवीं Installment आनी है। हालाँकि इसकी तारीख का ऐलान फिलहाल नहीं हुआ है। पीएम नरेंद्र मोदी मोदी जी किसानों के खाते में सोलहवीं किस्त पीएम किसान सोलहवीं Installment का पैसा जारी करने वाले हैं। आपको बता दूँ आपको बता दूँ कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की किस्त हर साल तीन बार जारी की जाती है। पहली किस्त अक्सर फरवरी और मार्च महीने में और दूसरी किस्त जून जुलाई और तीसरी किस्त अक्टूबर या नवंबर में जारी की जाती है। ऐसे में पीएम किसान सोलहवीं Installment की बात करें तो इसे जन जनवरी या फरवरी तक 2024 तक किसानों के खाते में क्रेडिट कर दिया जाएगा। आपको बता दूँ कि बता दूँ कि पीएम किसान के पैसे नहीं मिले तो आप क्या करें। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सहायता केंद्र ऐसी चिंताएँ के जवाब में किस्त न मिलने का अनुभव करने वाले किसान पीएम किसान हेल्प डेस्क के माध्यम से शिकायत दर्ज कर सकते हैं। शिकायतें हेल्पलाइन नंबर है zero one one two four three double zero six zero six और one double five two six one या टोल फ्री नंबर पे आप माध्यम से सूचित कर सकते हो। आपको बता दूँ कि सम्मान निधि की कितनी किस्त आ चुकी है पीएम सम्मान निधि की किस्त कितने आ चुकी है। तो सरकार अब तक इस योजना के तहत किसानों को पंद्रह किस्त दे चुकी है। अब किसानों को सोलहवीं किस्त का इंतजार है। आपको बता दूं कि मैं किसानों के लिए छः हज़ार रुपये कैसे प्राप्त कर सकूं, तो आप सब जानते ही होंगे। इसके साथ ही आप helpline number one five five two six one या one eight double zero double one double five two six या zero double one two double three eight one zero nine two पर कॉल कर सकते हैं। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री किसान योजना के तहत सरकार किसानों को हर साल छः हज़ार रुपये की आर्थिक आर्थिक मदद करती है। यह राशि चार माह के अंतराल पर किसान भाइयों को खाते में भुगतान की जाती है। आपको बता दूं कि आपको बता दूं कि किसान सम्मान निधि योजना के लिए कितनी ज़मीन होनी चाहिए। तो जैसा कि आप सब जानते हैं, क्या है पीएम किसान की योजना का योग्यता। इस योजना का लाभ गरीब वर्ग के किसानों को दिया जाता है। इस योजना के तहत लाभ लेने के लिए या रजिस्टर करने के लिए किसानों के पास टू हेक्टेयर से कम ज़मीन होनी चाहिए। इसके अलावा किसान किसी सरकारी पेंशन स्कीम का लाभार्थी नहीं होना चाहिए, तभी आप इस किसान सम्मान निधि योजना का लाभ ले सकते हो। आपको बता दूं कि आपको बता दूं कि पीएम किसान का पैसा क्यों नहीं आ रहे हैं, क्या कारण हो सकता है। तो जैसा कि आप सब जानते हैं, आपको खाते में पीएम किसान का योजना की पंद्रहवीं किस्त के पैसा ना आने की कई वजह हो सकती है। इनमें से एक वजह है आपके बैंक अकाउंट का आधार नंबर से लिंक ना होना, eKYC नहीं होना भी शामिल है। अगर आपने ये सभी ज़रूरी काम पूरे किए हैं तो आपका आधिकारिक तौर पर अपने खाते से संबंधित सम्मान निधि योजना की किस्त का अपडेट आप ले सकते हो या मिल सकता है। तो ऐसे ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, VIDEO को लाइक करें। धन्यवाद।